कि वेलकेंट इपर इंपिसोड अफ इन्सपिरिशनल वेब सीरीज यू वर्स इस यू विथ मी साजन शाह सेवंटेंट एपिसोड इंचैन शर्प्राइज इसे मैं कहता हूं लार्न दोस्तों एक वर्ड है लर्न जिसके उपर एँफसाईद पूरी दुनिया के अंदर अरे एक जगा पर किया जाता है और दूसरा वड़ है अनलर्निग जिसके उपर शायद रेर अवज जगा पर सिखाया जाता है जबकि अनलर्निग से भी ज्यादा इम्पोर्टन आज की स्टेज के अंदर है क्या है आप अपनी प्रेक्टिकल लाइफ में कैसे ऊटिलाइज कर सकते हो और उससे आपके जिन्दगी के इंदर क्या-का बदला आ सक्ता है वह सारी जीजें बताने वाला है थे मेरी एक एक मिनिट बहुत ध्याजे सुनिएगा सबसे पहले एक basic question से start करते हैं कि हमारा mindset और हमारी belief कैसे shape होती है देखो दोस्तों आप जिन surrounding के इंदर घुमते हो आप जिन लोगों के साथ अपना maximum time invest करते हो आप जो school के इंदर जाते हो आप जो college के इंदर जाते हो religious mythology है आपका parenting है य जो होता कुछ ऐसा है कि 5 या 10 साल के span के अंदर हम यह सारे experiences को इतना firm दिमाग के अंदर set कर देते हैं कि यही चीज हमारी 100% perfect right belief बन जाती है और 100% strict rigid mindset बन जाता है तो उसके बाद में कोई भी अगर आपको को innovation idea दे या नया thought दे जनरली आपका mind accept नहीं कर पाता है just because आप एक ही वो reflect करता है कि आपकी rigidity वो particular situation के अंदर कितनी है इसी reason से हम हर साल अगर हमारा growth ratio भी चेक करे जाए आप student हो आप business icon या आपकी person life है यह तीनों दिन के zone के अंदर आपका maximum to maximum growth ratio 5-10% की range के अंदर ही घुमता रहता है उससे आगे shift नहीं मिलता I'll give one very beautiful example दोस्तों मैं आज दि टीचर से भी interaction करता हूं तो गई बार जब मैं टीचर को फूशता हूं कि मैं आज technology इतना जदा आगे बढ़ गई है इतना जदे innovations होना start हुआ है तो आप अपनी teaching patterns को change क्यों नहीं करते you know what majority of time जो answer होते है वो कुछ ऐसे ही होता है कि साजन हम जानते है 5-10 साल से हमारा अनु प्रोसेस है वो uncomfort से भरा हुआ होता है तो majority of time लोग हमेशा uncomfort से भागते है और उसी वजह से unlearning नहीं होता है और नहीं प्रोसेस के अंदर हम evolve नहीं होते same case applies for the businessman to let's say young entrepreneur ने अपना business start किया अब starting के चार या 5 साल के अंदर उसकी life की जितने भी अलग-अलग-अलग experiences है experiences उसका mindset और उसका thought pattern बहुत जदा fix हो जाता है reluctant हो जाता है कि ऐसे ही होगा business ऐसे ही आगे बढ़ेगा और उसी वज़े से कुछ नया innovation ना होनी की वज़े से 5 साल 10 साल के बाद एक plateau आ जाता है जिसके बाद में growth करना it becomes difficult बहुत ही simple में मैं समझाओं आपको तो on learning simply means कि ऐसी belief system ऐसे mindset जो आपको जिन्दगी में आगे बढ़ने के लिए growth नहीं दे रहे है आपको uplift नहीं कर रहे है और आपको नया breakthrough नहीं दे रहे है वो सारी चीजों को erase करना है उसको replace करना है नए powerful mindset से नए powerful belief system से तब जाके वह जो missing breakthrough है आपके जिन्दगी का वह आपको मिल जाएगा समझ गए yes or no yes okay now today's challenge आज का challenge बहुत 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 अमेजिंग और बहुत ज्यादा challenging है आज का जो challenge है वह exit तीन महिने तक चलेगा figure मत करो मैं आपको तीन महिने तक same to same चीजे करने के लिए नहीं बोलने वाला हूं लेकिन ये तीन महिने को हम 6 slots के अंदर divide कर रहेगा अब एक slot के अंदर क्या करना है उसका simple explanation मैं आपको बढ़ाता हूं trial 1 15 days अब अगर आज से आप start कर रहे हो तो आज जब शांती से शाम को बैठो तो आपने आपको पूछो कि अपनी life के अंदर दो ऐसी belief pattern कौनसी है जो आज इसे moment पर हमें break करना बहुत ज़्यादा कहीं सारी लोगों का mindset होता है कि लेट से बिल्ली न अगर रास्ता काटाना तो कुछ बूरा होगा बहुत common बहुत वेग बिलीफ है जो आप अपने दिमाग के अंदर बचपन से लेके चल रहे हो अब करना बहुत simple यह बहुत practical है बहुत स्ट्रेजिकल है तो उसे एक-एक moment क को बहुत ध्यान से समझना अभी तक आपका बिलीफ सिस्टम था कि बिल्ली ने रास्ता काटा तो बुरा होगा अब लेट से अगर बिल्ली रास्ता काटती है तो इस moment पर on that moment आपने आपको दो positive suggestions instantly दो it should be like something like this कि येस बिल्ली ने रास्ता काटाना आज ज़रूर कुछ जव करना है and then पूरी दून के अंदर अगर कोई भी चीज माइनर लेवल पर अगर अच्छी हो रही है न तो उस बिलीफ को इस रेफरेंस के साथ जोड़ दो अजूम करो किसी ने आपकी मदद की कोई आपको आज रास्ते पर खड़े हो और लिफ दे दिया any random kindness act अगर माइनर भ करो कि आप को अच्छा इनिशएटिव ले रहा है तो आपको पाउजिटिव करना है पॉसको जसे अप सब्सक्राइब करो doesn't matter अगर आपको पता भी है कि वो fail होने वाला it's okay still उसको appreciate करो अब दो बार appreciate जब कर रहे हो तो पूरे दिन के अंदर अप्ज़व करो अगर उसके चहरे पर एक beautiful छोड़ा smile भी आ रहा है न तो smile को आपके appreciation के साथ जोड़ दो and you will see that again वो belief reform होने के लिए तयार हो जाएगी simple scientific word के अंदर आपको कहूं तो एक side है wrong assumption wrong belief उसको आप replace कर रहे हो positive assumption positive belief और ये replacement जो है उसको ज्यादा strong करने के लिए आप दो तीन reference points उसके अंदर add कर रहे हो ताकि जो पूरानी system थी वो totally erase हो जाए और नई system internally powerfully set हो जाए simple था okay अब हर trial के अंदर जो 15-15 days का है कोई दो belief system को 100% उसके उपर trial दो और कोशिश करो के आने वाले next 14 days तक वो जो दो belief system आपने दिमाग के अंदर set करके रुखवी है उसको totally erase कर देनी है नए को फॉंग करना है और positive जिंदगी में आगे बढ़ना है तीन महीने तक 6 slot मतलब कि minimum 12 belief system आपकी change हो जाएगी और तीन महीने के बाद आपको उतने efforts नहीं देने पड़ेगी विकॉस तीन महीने के य है यह पूरे process के अंदर आपका mindset unlearning process के लिए totally तयार हो जाएगा और उसके बाद आप कोई भी चीज को सीख सकते हो learning zone में जा सकते हो और आप जब चाहो तब unlearning zone के दर जा सकते हो यह भी किया through with everything Elvin Tuffler हमेशा से चीज़ कहते थे the illiterate of 21st century will not be those who cannot read and write but will be those who cannot learn unlearn and relearn ना भी समझ लिया you are through the basic funda was very clear wrong assumption replace करना है powerful assumption powerful belief और उसके साथ join कर देना है powerful references को now comes another most amazing part of this episode real life example आज मैं जिस लेडी के बारे में बात करने वाला हूं she is simply the sensation वो हजारों लाखों लोगों के लिए एक inspiration है जो चीज लोग दो हाथ होने के बावजूद भी नहीं कर सकते थे उन्होंने बिना हाथों के करके दिखाया और हजारों लोगों को प्रूव किया कि अगर आपके पास devotion है dedication है vision है तो इस दुनिया के अंदर को भी चीज इंपॉसिबल नहीं है मैं जिस लेडी के बारे में बात कर रहा हूं उस लेडी का नाव है Jessica Cox बचपन से ही arms के बिना बॉन हुए थे एक interview के अंदर उनके फादर ने कहा कि जब से वो बॉन हुए वो द उनका एक devotion था और उनका एक सपना था कि वो जिंदगी के अंदर pilot बनना चाते थे दो हाथ थे नहीं लेकिन vision strong था guess what पुरी दुनिया के अंदर she was the first lady pilot जिन्होंने दोनों हाथों के बिना अपने पैरों से सबसे पहली बार flying किया can you imagine typing speed right now she has is more than 25 letters per minute वो आज एक scuba diver भी है इतने हट तक के आज दिन के अंदर उनकी जिन्दगी के अंदर उन्होंने टाइक वंडू के अंदर black belt तक हासिल किया हुआ है एक मुमेंट के लिए सोचो एक मुमेंट के लिए feel करो कि दोनों हाथ ना होने के बावजूद भी ऐसा dedication ऐसा devotion लोग कैसे रख सकते हैं और अभी भी जैसीका का life अगर इसी मुमेंट पर feel करना हो तो आज रात को जब डिनर करने के लिए बैठ हो तो एक मुमेंट के लिए सिर्फ इतना try करना कि जब आपकी plate totally set हो जाए तो कोशिश करना कि जो spoon है उसको पैरों से पकड़ो और spoon से खाने के कोशिश करना आपको पादा चल जाएगा कि कौन सा level of devotion कौन सा level of struggle and कौन सा level of fighting spirit वो अपने जिन्दे की के अंदर रखते थे जिन्दे की के अंदर ये मुकाम हासिल करने के लिए एक मिमेंट के लिए भी सोचना कि एक साइड पुरी दुनिया है लोग हस रहे हैं लोग मजाक उडा रहे हैं लोग इनफेक्ट ये भी बोल रहे हैं कि भी हाथ नहीं है जिन्दगी में क्या करोगी पुरी दुनिया है उनके surrounding से लेगे आज-पास के हर एक लोग है और उनकी belief system है उनका mindset है उनका जिन्दगी देखने का नजरिया है और दूसरी साइड वो अकेले है उनका mindset और उनका belief और उनका खुद पर विश्वास है understand one thing unlearning जिन्दगी के लिए सबसे important इसलिए है तो जो आज-पास से जो mindset आपको मिला है आज-पास के लोगों से जो experiences मिले है आज-पास के लोगों से जो आपके belief pattern shape हुई है unlearning एक ऐसा method है जो सारी के सारी चीज़ों को तोड़ सकता है अगर जैसी का कोक्स कर सकते है तो आप जो अभी मुझे देख रहे हो आप भी कर सकते हो बस अपने आप पर विश्वास करो आज-पास के लोगों के suggestion से अपनी journey को shape मत करो खुद पर विश्वास रखे आज-दिन करने के लिए तैयार हो जाओ तीन महीना छे स्लोट बारा बिलिफ शुड गो ओन एक बार स्टार्ट किया बाद में स्टॉप मत होना एंड इस टाइम मैं आपके experience के जरूर वेट करूंगा जल्ब मिलते है एपिसोड 18 के साथ कुछने learning कुछने examples कुछने challenge के साथ तब तक के हैं